दोस्तों, हमारे आज के इस वीडियो का टॉपिक है जनरल कैरेक्टरिस्टिक ऑफ Pteridophytes, जो कि आपके BSc first year second semester botany का सेकंड यूनिट है। तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Pteridophytes के जनरल कैरेक्टर। तो बड़ा ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, वीडियो को ध्यान से देखिएगा और पूरा देखिएगा। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि सेकंड सेमेस्टर बॉटनी का जो फर्स्ट यूनिट है उस पर पहले ही मैंने वीडियो अपलोड कर रखे हैं, जिसका लिंक मैंने आज के इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। उस लिंक पर क्लिक करके आप फर्स्ट यूनिट को देख सकते हैं। इसके अलावा आपको जूलॉजी और Chemistry के भी वीडियो मिल जाएंगे, जिनका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। आप ज़रूर इन सभी वीडियो को देखिएगा। और जितने भी वीडियो अपलोड हैं वो सभी न्यू एजुकेशन पॉलिसी के सिलेबस के अकॉर्डिंग बनाए गए हैं, तो बहुत ही हेल्पफुल वीडियो हैं, आप ज़रूर इन वीडियो को देखिएगा। तो आइए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं और बात करते हैं जनरल कैरेक्टरिस्टिक ऑफ Pteridophytes. तो क्या होते हैं Pteridophytes? तो Pteridophytes वर्ड के मीनिंग को अगर हम समझें तो Pteridophytes में जो सबसे पहला वर्ड है टेरॉन, जिसका मतलब होता है फीदर, और इसके बाद है फाइटॉन, जिसका मतलब होता है प्लांट। तो ऐसे पौधे जिनके पत्तियां पंखनुमा होती हैं उन्हें हम बोलते हैं Pteridophytes. तो अगर हम देखें तो किंगडम जो प्लांटी है वह फोर मेजर ग्रुप में डिवाइड किया गया है, एंजियोस्पर्म, जिम्नोस्पर्म, ब्रायोफाइट्स और Pteridophytes. तो इसमें पाया जाने वाला जो Pteridophytes ग्रुप है इसमें लगभग ग्यारह हज़ार से भी अधिक जातियां पाई जाती हैं। और इस पृथ्वी पर सबसे पहले जो टेरेस्ट्रियल प्लांट पाया गया था वो Pteridophytes ही था। जैसा कि हम सभी जानते हैं, जब पृथ्वी का ओरिजिन हुआ तो उस समय पृथ्वी पर केवल पानी ही पानी था, और जब लैंड का इवोल्यूशन स्टार्ट हुआ तो इस पृथ्वी पर जो सबसे पहले टेरेस्ट्रियल प्लांट हुए वो Pteridophytes ही थे। यहाँ पर आपको बता दें, pteridophytes are cryptogams which have well developed vascular tissue. तो क्रिप्टोगैम्स होते क्या हैं? Any plant that reproduce using spore rather than seed are called cryptogams. यानी कि ऐसे पौधे जो कि रिप्रोडक्शन के लिए सीड के बजाय स्पोर का यूज़ करते हैं उन्हें हम कहते हैं क्रिप्टोगैम्स। तो आपने पढ़ा होगा इसके पहले एल्गी, फंजाई, लाइकेन, ब्रायोफाइट्स, ये सभी क्रिप्टोगैम्स के अंतर्गत आते हैं। और इनके अलावा जो हम आज पढ़ रहे हैं Pteridophytes, ये भी क्रिप्टोगैम्स के अंतर्गत ही आते हैं। तो यहाँ पर आप इस पॉइंट को नोट कर लीजिएगा कि जितने भी क्रिप्टोगैमस प्लांट होते हैं उनमें न तो फ्लावर बनते हैं और न ही सीड बनता है। ये सभी प्लांट अपना जो रिप्रोडक्शन है या फिर कह सकते हैं अपनी जो संख्या है वह स्पोर के माध्यम से ही बढ़ाते हैं। Pteridophytes are also called fern. तो Pteridophytes को हम फर्न के नाम से भी जानते हैं। They are the first terrestrial organism to have well developed vascular tissue. तो यहाँ पर आपको बता दें कि ये ऐसे क्रिप्टोगैमस प्लांट थे जिनमें कि वेल डेवलप्ड वास्कुलर टिश्यू यानी कि जाइलम और फ्लोएम डेवलप थे।
Therefore these plants are also known as vascular cryptogamous और स्नेक ऑफ प्लांट किंगडम, इसलिए इन्हें वस्कुलर क्रिप्टोगैमस के नाम से भी जाना जाता है। इसके अलावा Pteridophytes को हम snakes of the plant kingdom भी कहते हैं, क्योंकि यदि आप इनके पत्तियों के स्ट्रक्चर को देखेंगे तो ये आपको सर्पनुमा दिखाई देते हैं। They are represented by about 400 living and fossil genera and some 10,500 species. तो Pteridophytes की लगभग 400 जीवित और इनकी फॉसिल्स जेनरा रिपोर्ट किए गए हैं और लगभग 10,500 जातियां हैं। Paleobotanical study reveal that these plant were dominant on the earth during the Devonian period and they were originated about 400 million year ago in Silurian period of Paleozoic era. यदि हम वनस्पतिक जीवाश्म का अध्ययन करें तो मिलता है कि जो Pteridophytes हैं ये डिवोनियन पीरियड के समय बहुत अधिक डोमिनेंट रूप में पृथ्वी पर पाई जाती थी। और यदि हम बात करें टेरिडोफाइट के ओरिजिन की, यानी कि इनकी उत्पत्ति की, तो इनकी उत्पत्ति पैलेोजोइक एरा के सिलूरियन पीरियड में आज से लगभग 400 मिलियन ईयर पहले, या फिर कह सकते हैं कि आज से लगभग 40 करोड़ वर्ष पूर्व पहले हुई थी। तो यहाँ पर हमने Pteridophytes के इंट्रोडक्शन वाले पार्ट को देखा। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं Pteridophytes के जनरल कैरेक्टर की। तो चलते हैं पहले कैरेक्टर की ओर। Majority of the living pteridophytes are terrestrial and prefer to grow in cool, moist and shady place. तो Pteridophytes की जितनी भी लिविंग जातियां हैं, यानी कि जो जीवित जातियां हैं, वह टेरेस्ट्रियल यानी कि स्थलीय जीवन व्यतीत करती हैं और प्रायः ऐसे स्थल पर ग्रो करती हैं जहां पर मॉइस्चर हो, छायादार हो और ठंड हो। सम मेंबर आर एक्वेटिक, इसकी कुछ जातियां जो होती हैं वो जलीय होती हैं, लाइक मार्सिलिया, एजोला। इसके अलावा Pteridophytes की कुछ ऐसी जातियां होती हैं जो कि जीरोफिटिक कंडीशन में भी ग्रो करती हैं, यानी कि ये ऐसे स्थान पर पाए जाते हैं जहां पर पानी की कमी होती है, जैसे कि सेलेजिनेला रुपेस्ट्रिस, एक्विसिटम। इसके अलावा Pteridophytes की कुछ जातियां एपिफिटिक यानी कि अधिपादप के रूप में किसी दूसरे पौधों पर भी ग्रो करती हैं, जैसे कि लाइकोपोडियम स्क्वायरोसम। चलते हैं अगले कैरेक्टर की ओर। Majority of the pteridophytes are herbaceous but a few are perennial and tree like. तो Pteridophytes की जो मैक्सिमम जातियां होती हैं वो आपको शाकी रूप में दिखाई देंगी, यानी कि शाक के रूप में दिखाई देंगी, लेकिन इसकी कुछ जातियां जो होती हैं वह पेड़नुमा आपको दिखाई देंगी, जैसे कि एंजियोप्टेरिस। अब यहाँ पर टेरिडोफाइट से रिलेटेड दो क्वेश्चन आपसे ज़रूर पूछे जाते हैं। पहला कि सबसे स्मॉलेस्ट Pteridophytes कौन सा है और दूसरा सबसे लार्जेस्ट Pteridophytes कौन सा है। तो स्मॉलेस्ट Pteridophytes की बात करें तो एजोला स्मॉलेस्ट Pteridophytes है, और यदि बात करें हम लार्जेस्ट Pteridophytes की तो साइथिया लार्जेस्ट Pteridophytes है।
और जैसा कि मैंने पीछे आपको बताया था कि एजोला एक एक्वेटिक फर्न है, वहीं साइथिया की बात करें तो इसे ट्री फर्न भी कहा जाता है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है plant body is sporophytic and can be differentiated into root, stem and leaf. तो इनकी जो मेन प्लांट बॉडी होती है वो स्पोरोफिटिक होती है, यानी कि डिप्लॉयड होती है, जो कि रूट, स्टेम और लीफ में डिवाइड होता है। Roots are adventitious in nature with monopodial over और dichotomous branching internally, usually they are diarch. तो यदि हम बात करें इनके रूट की तो डाइकॉट की तरह इनके भी जो रूट होते हैं वो एडवेंटेशियस होते हैं, जो कि सीधे यानी कि मोनोपोडियल या फिर आगे चलकर ये दो ब्रांच में यानी कि डाइकॉटमस ब्रांचिंग में बदल जाते हैं। और यदि हम इनके रूट के इंटरनल स्ट्रक्चर को देखें तो ये डाइआर्क होते हैं। डाइआर्च का मतलब है टू डिफरेंट जाइलम ग्रुप। तो इमेज में आप देख सकते हैं कि डाई आर्च कैसा होता है, ट्राई आर्च कैसा होता है, टेट्रा आर्च कैसा होता है। तो डाई आर्च, डाई का मतलब टू, तो यहाँ पे दो डिफरेंट जाइलम ग्रुप देखेंगे। ट्राई आर्च में थ्री, टेट्रा आर्च में चार, हेक्स आर्च में छः, उसी तरह पॉली आर्च में छः से अधिक। तो यहाँ पर Pteridophytes के रूट की बात हो रही है तो ये होते हैं डाई आर्च। चलते हैं अगले पॉइंट की ओर। Stem is usually branched, branching is monopodial और dichotomous. Branches do not arise in the axial of the leaf. In many pteridophytes stem is represented by rhizome. तो इनका जो तना होता है वो आमतौर पर शाखित होता है। ब्रांचिंग इनकी मोनोपोडियल या फिर डाइकोटमस होता है। पत्तियों की धुरी में शाखाएं नहीं निकलती और कई Pteridophytes में जो तने होते हैं उन पर राइजोम यानी कि प्रकंद पाए जाते हैं। चलते हैं अगले कैरेक्टर की ओर। The stele is protostele. तो इनमें प्रोटोस्टील देखने को मिलता है जैसे कि राइनिया, लाइकोपोडियम। वहीं कुछ जातियों में सिफनोस्टील देखने को मिलता है जैसे कि इक्विसिटम। वहीं कुछ जातियों में डिक्टियोस्टील देखने को मिलता है जैसे कि एडिएंटम, और कुछ में पॉलीसाइक्लिक स्टील देखने को मिलता है जैसे कि एंजियोटेरिस। अब यहाँ पर आपके दिमाग में बात चल रही होगी कि स्टील होते क्या हैं। तो स्टील क्या होता है, स्टील कितने टाइप के होते हैं, इसके बारे में मैंने अलग से एक वीडियो बना रखा है। आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाएं या फिर इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, आपको स्टील से रिलेटेड वीडियो मिल जाएंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इस टॉपिक पर भी आपके सिलेबस में क्वेश्चन पूछे गए हैं और ये टॉपिक आपके सिलेबस में मेंशन भी है, तो आप ज़रूर इस वीडियो को देखिएगा। चलते हैं अगले पॉइंट की ओर। Cambium is absent, hence they do not show secondary growth. तो इनके स्टेम में या फिर रूट्स में कैम्बियम नहीं पाया जाता और कैम्बियम न पाए जाने की वजह से ये मोटाई में वृद्धि नहीं करते, यानी कि इनमें सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होता।